नमस्कार, आप देख रहे हैं S P N nine news और आपके साथ मैं हूं फिजा काजमी। भले ही राजस्थान में अभी विधानसभा चुनाव होने में समय बाकी है, लेकिन बीजेपी में समर्थकों की ओर से सोशल मीडिया पर अपने अपने नेताओं को सीएम बनाने की मानो होड़ मची हुई है। पूर्व सीएम वसुंधरा राजे और प्रदेश अध्यक्ष सतीश पुनिया समेत तमाम नेताओं की सोशल मीडिया पर कथित टीम सामने आने के बाद अब केंद्रीय मंत्री गजेन्द्र सिंह शेखावत के नाम से एक नया पेज सामने आया है। इस पेज का नाम है टीम गजेन्द्र सिंह शेखावत मिशन दो हज़ार तेईस। इस संबंध में खुद गजेन्द्र सिंह शेखावत ने जानकारी साझा की है। शेखावत ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट के जरिए ये सूचना जारी करके लिखा है कि सोशल मीडिया पर तथाकथित मिशन दो हज़ार तेईस के पूर्ति के लिए मेरी टीम में विधानसभा प्रभारी नियुक्ति से संबंधित पोस्ट देखने को मिली है। मैं स्पष्ट करना चाहूंगा कि ऐसा कोई मिशन या ऐसी कोई टीम अस्तित्व में नहीं है। ये कुछ शरारती तत्वों द्वारा मेरी छवि को धूमिल करने और बीजेपी को कमजोर करने वाली शक्तियों का षड्यंत्र है। उल्लेखनीय है कि केंद्रीय जल शक्ति मंत्री के नाम से बनाए गए इस पेज पर सोशल मीडिया पर टीम गठित की गई है। साथ ही कई कार्यकर्ताओं को जिम्मेदारी भी दी गई है। आपको बता दें कि इससे पहले पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे के नाम से प्रदेश के कई जिलों में टीम वसुंधरा राजे के भी पेज सामने आए थे। वहीं सतीश पुनिया समर्थकों ने सोशल मीडिया पर लक्ष्य दो हज़ार तेईस में पुनिया सरकार नाम से पोस्ट किया था, जिसका खंडन बाकायदा पुनिया की ओर से किया गया था। लेकिन आपको ये भी बताते चलें कि राजस्थान बीजेपी में लगातार गुटबाजी की खबरें सामने आती रहती हैं। हाल ही में वसुंधरा राजे ने अपने जन्मदिन के अवसर पर शक्ति प्रदर्शन कर पार्टी को अपनी ताकत दिखाने की पूरी कोशिश की थी। फिलहाल अभी के लिए इतना ही, लेकिन देश और दुनिया की तमाम बाकी खबरों के लिए आप जुड़े रहिए S P N nine news के साथ।